रसोई घर में इसनान करते ही प्रवेश करें जब भोजन बनाबें तो महां भारत ना बाचन बोजन बनाते समय भगवन नाम सिमरन करते हुए रसोई बनाबें फिर ठाकुर जी को भोग लगाबें या अपने कुलके देवताओं को फिर पती को पवाबें अरे पहले के जमाने में हमने माता जी के यहां देखा है हमारी माता जी जब रसोई बनाती थी तो पहली रोटी गव माता को और जो अंत में रोटी बनती थी वो कुट्ता को अब बड़ो ओल्टो जमानों पहली रोटी खुद धास लेद लाश्ट की रोटी खसम हां देदी मानों क्या अरे सीधी सी बात खुद गवन भी चाहत के हम गव माता है हमाओ खसम कुलता है हम तो यहीं सोचेंगे तो जैजै तो कि यहीं अर्थ हुआ अरे साथू जी जो भी प्रशादन वंगे सबसेपहले ठाकुर जी को जिमाओ मेड़ी माता ओ जो भी प्रशादन में सबसे पहले अपने खुल्योता को जिमाओ ठाकुर जी को जिमाओ इसके बाद वही प्रशाद सबको पबाओ तो सबकी बुद्धी सुद्ध हो जाएगी